सर आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ मेरे यूटूब चैनल सुरज पटेल एजुकेशन में दोस्तों मुंबाई यूनिवोसिटी ने आप लोगों के लिए फिर से एक वेरी इंपोर्टेन इंफोर्मेशन नोटीस रिलीज कर दिया है और ये नोटीस दोस्तों खास कर टीवाई बिकॉम स्टुडेन के लिए है यस दोस्तों ये टीवाई के स्टुडेन के लिए नोटीस दिया गया है जैसे कि इधर आपको दिख रहा होगा लेकिन ये notice को आगे continue करने के पहले आप लोगों से request है कि चैनल को अगर आपने अभी तक subscribe नहीं के तो please subscribe करके bell icon को दबा के हमें जरू support कीजिए अब इस वीडियो को continue करने के पहले एक important information दे दू जो बहुत important update है कि आपको सभी लोगों को पता होगा कि आपका जो paper है वो one hours का होता है लेकिन अभी भी paper one hours का है question में changes कर दिये जब 25 question आता था अब उसके जगे 50 mcqs आएंगे और उसमें से आपको 40 attain करना होगा आपका marks जो होगा 60 marks का होगा पहले 25 mcqs आते थे 50 marks के लिए अब 50 mcqs आएंगे 60 marks के लिए लेकिन 50 आपको नहीं attain करना है कोई भी 40 आपको question attain करना है आप चाहे तो 50 भी कर सकते हो और बाकी का information दोस्तों आपको बहुत अच्छे सा पता होगा दोस्तों लेके 6 बजे के बीच में आप कोई भी slot में आप एक घंटे का time choice करके आप अपना exam दे सकते हो अब साती साथ कि आपका कौन से तारिक से exam चालू होने वाला है तो दोस्तों आपका twist day 21 जैन्वरी से exam आपका चालू होने वाला है slot आपको इदा दिख रहा होगा दोस्ते 6 का slot है ठीक है कौन-कौन से paper है वो भी आप देख लिजें यह ती वाइ फ्रेसर और repeater दोनों student के लिए चालू हुआ जैसे कि 21 को आपका exam होने वाला financial accounting यह repeater लिखा हो मतलब है repeater 2016 यर के बेच का चालू होने वाला है फिर 21 को ही अपना business management है 22 को दोस्तों आप लोगों का कोस accounting है लेकिन यह कोस accounting किसका है repeater student का और 22 को जो फ्रेस student है उनका financial management है ठीक है दोस्तों आपको दिख रहा होगा नीचे 23 को auditing है ठीक है यह आपको मैं एक अरली बता दे रहा हूं ठीक है यह repeater का जहां आर लिखा है मतलब repeater फिर 23 को marketing management का है फिर बाद में आ जाता है business economic ठीक है 25 को timing आपको इदा 2-6 में से कोई भी एक slot आप select कर सकते हो ठीक है देन उसके बाद commerce आ जाता है 27 को ठीक है यह फ्रेसर student के लिए दोस्तों फिर उसके नीचे आ जाता है direct and indirect text ठीक है देन उसके नीचे आ जाता है export management ठीक है फिर marketing research दोस्तों यह आपके time table है आप देख लीजिए आपका कौन सा subject है क्या subject है और दोस्तों important notice अभी भी बता देता हूं कि जितने भी tyb.com के student है इनका mcqs pattern है मतलब mcqs आने वाला है आपको all subject का mcqs one website पे मिल जाएगा www.sorajpataleducation.com लिखना इस website पे आपको all subject का mcqs मिल जाएगा पहला इस link को आपको click करना है जैसे ही आप दोस्तों click करोगे आपके सामने एक interface आ जाएगा इस interface पे एक ही काम आपको करता है दोस्तों मैं आपको अब भी बता देता हूं क्यूंकि आपको all subject के mcqs मिल जाएगे इसी के लिए इस वीडियो को मैंने end तक सिर्फ देखते रही है दोस्तों थोड़ा net problem है दोस्तों इसके बाद आपको इधर course पे आना है अब यहां course पे आके commerce पे क्लिक करना है देन आपको इधर ty become पे क्लिक करना है जैसे ही आप क्लिक करोगे आपको all subject का mcqs मिल जाएगा दोस्तों क्लिक करना है अपको जोस्तों अपको शोस्तों आपको जाएगा जाएगा है